So guys, नमस्ते everyone, व्रजेश रवान येर, तो you know guys, आज के वडियो में हम बात करने वाले है, what is GMX token और क्या उसका price prediction होने वाला है, ठीके, क्योंकि हम particular एक, you know, cryptocurrency को इसलिए बात करते हैं, क्योंकि उसको अच्छे से हम explain भी कर पाए है, और उसका price prediction, यानि कि आपको buy करना है, कि न फटावट से उसके बात करते हैं, तो यहाँ पर basically हम बात करते हैं, GMX token जो कि अभी $83 के आसपास चल रहा है, जो कि यहाँ पर आप coin get को की website पर आप देखोगे, तो उसका circulating supply भी आप यहाँ पर देख सकती हो, फिर उसका total supply and maximum supply, ठीके, maximum supply की हम बात करते हैं, यहाँ पर already mentioned है ठीके, और maximum supply भी काफी काम है उसका, और दुसरा चीज यह है कि अभी जो $83 के आसपास जो चल रहा है, वो एक ऐसी यहाँ पर एक ऐसी price है, जिसको अभी में आपको नहीं suggest करूँगा, कि आप भी buy करो, उसका reason में भी आप बात में पताता हूँ, ठीके, उसके बाद यहाँ पर हम बात करें, उसकी यह particular website के बार, website के हम जाते हैं, तो उसमें पता चालता है कि यह decentralized perpetual exchange है, ठीके, और जो की exchange एक arbitrum और avalanche जैसे network पर बना हुआ है, ठीके, decentralized exchange को पर मैंने इसलिए यह video बना है, क्योंकि decentralized exchange आने वाले, आने वाला future भी है, और अभी जो से centralized exchange में बहुत सा तरे लोगों ने अपना जो fund है, कही ना कही वो stuck हो गया था, और काफी लोगों ने उनका fund भी गवाया था, ठीके, तो काफी लोगों का जो trust है, वो decentralized exchange में ज्यादा अभी बढ़ता जा रहा है, ठीके, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, तो यह जो GMX decentralized exchange की हम बात करें, उसम काफी अच्छ से leverage लेके, यहाँ से trading कर सकते हो, ठीके, तो यहाँ पर उसका trading volume से लेके, उसका जो भी open interest से लेके, total user कितने हैं, वो सारी चीज़ों का है, यहाँ पर उन्होंने बताया है, बाकी इसमें ज्यादा कुछ जानकारी के लिए कुछ है नहीं, बट यहाँ पर जिस का area है, यह एक resistance area है, ठीक है, मैं आपको suggest करूँगा कि अभी आप buy मत करो, क्योंकि यहाँ से definitely थोड़ा reject करके correction आएगा, और यह वाला जो zone है, उस zone पर, यानि कि 60 डॉलर वारा यह zone है वापस उसको touch कर सकता है, possibility यह है, ठीक है, यह मेरा अनुमान है, यह मेरी एक थोड़ा research है, थोड़ा मेरा एक observation है, ठीक है, बाकी आप खुद का भी research कर सकते हो, यहाँ पर बाकी और भी यहाँ पर एक resistance, यहाँ पर पास में उन्होंने resistance बताया था, यह वाली trade line पर, ठीक है, तो इसलिए मैस मुझे लगता है ऐसा कि annual time में यहाँ पर already reject होके नीचे आ रहा है, त तो definitely आप यहाँ पर वापस से $60 के असपास जब यह देखते हो, तब एक काफी अच्छा सा buying zone आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है, but for example आपको ऐसा लगता है कि अभी थोड़ा buy करो ऐसा हो, तो आपके पास $100 है buy करने के लिए, तो अभी आप समझ लो के $10 buy करो, $20 buy करो, तो आपको जब भी अच्छा deep मिलेगा, तब अच्छे से buy करके, आने वाले टाइम में जब वो उपर जाएगा, तो काफी अच्छा सा profit ले सकते हो, तो ultimately GMX की में बात करो, तो अभी यह 68 rank पे चल रहा है, ठीक है, काफी अच्छा सा उनकी market cap और काफी अच्छा सा उन्होंन होप आपको समझ गए होगे, और आने वाले टाइम में उसका जो price prediction की जो हमने बात किया, वो आने वाले टाइम में काफी अच्छा सा उपर जा सकता है, बट वो कब जा सकता है, वो यह वाला जब यह जो resistance से वो break करता है, तो आराम से वो 100 डॉलर तक का touch भी कर सकता है, उसम कर फसक भी करना napर, तो आराम सक भी करता है, यह जब ने का गफम का फसम बटाइम जो ने वाले लगार अो शाह जब शहित, बटाना Rico, वो कर फसम बटाइम है, बाता है, ढूग करो दिमक झाले जब भी करता, यह जो हमने बहों को करता है, पसर दो हमां औराम से, इंशना कै झाल झाल